नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar में आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थियों की तरफ से जोरदार हंगामा किया गया। News4Nation ने आपको वो तमाम तस्वीरें दिखाई कि किस तरह से स्टूडेंट्स ने रेलवे ट्रैक पर जमकर हंगामा करते हुए नारेबाजी भी की और आक्रोशित भी स्टूडेंट्स नजर आए। आपको बताएं कि आरआरबी एनटीपीसी की जो परीक्षा ली गई थी उसके परिणाम में कई तरह की गड़बड़ी की बात अभ्यर्थियों की तरफ से की जा रही है। इसको लेकर कई दिनों से अभ्यर्थियों ने ये मांग भी की थी कि जल्द से जल्द इसमें सुधार किया जाए, लेकिन इसके बावजूद सुधार नहीं किया गया, जिसके बाद स्टूडेंट्स का जो, का जो गुस्सा है वो देखने को मिला था। ऐसे में राजेंद्र नगर टर्मिनल पर हजारों की संख्या में अभ्यर्थी वहां पहुंचे थे और उन्होंने जमकर प्रदर्शन किया। ऐसे में रेलवे ट्रैक कई घंटे तक जाम भी रहा, कई लोगों को परेशानी भी हुई है। ऐसे में अब इस पूरे मामले को लेकर lalu yadav के बड़े लाल tejpratap yadav की तरफ से ट्वीट करते हुए सरकार पर हमला बोला गया है। ऐसे में क्या कुछ कहा है tejpratap yadav ने, आप पहले इस ट्वीट को देखिए। तो बता दें कि इस ट्वीट में Tejpratap लिखते हैं, रिजल्ट में धांधली का आरोप लगाकर प्रदर्शन कर रहे आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थियों के साथ पुलिसिया बर्बरता की घोर निंदा करता हूं। सरकार तमाम समस्याओं से अवगत है, अतएव हम चाहते हैं कि एनटीपीसी अभ्यर्थियों की पीड़ा को जल्दी ठीक किया जाए, अन्यथा नौजवानों की क्रांतिकारी जनसैलाब को रोकना मुश्किल होगा। तो आपको बताएं कि रिजल्ट में धांधली की बात अभ्यर्थियों की तरफ से कही जा रही है और इसी को लेकर ये जो पूरा प्रदर्शन है वो राजधानी patna में एनटीपीसी अभ्यर्थियों की तरफ से किया गया और इस पूरे मामले को लेकर पुलिस की तरफ से जो है कार्रवाई भी की गई। यानी कि कल जब बच्चे राजेंद्र नगर टर्मिनल पे जो प्रदर्शन कर रहे थे उस वक्त पुलिस वहां पहुंची और कुछ अभ्यर्थियों को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है। ऐसे में tejpratap yadav ने सरकार पर हमला करते हुए कहा है कि जो पुलिसिया कार्रवाई कल की गई उसकी मैं घोर निंदा करता हूं, क्योंकि ये बच्चों के जीवन का सवाल है, उनके भविष्य का सवाल है। ऐसे में उनके भविष्य से खिलवाड़ करना कहीं से भी सही नहीं है। आपको बताएं कि एनटीपीसी की जो रिजल्ट सामने आई इसमें धांधली की बात अभ्यर्थियों की तरफ से की जा रही है और यही वजह है कि इसमें सुधार को लेकर अभ्यर्थी कई दिनों से मांग कर रहे थे, लेकिन इसके बावजूद कोई सुधार नहीं किया गया, जिसके बाद राजधानी patna में ये जोरदार हंगामा एनटीपीसी अभ्यर्थियों की तरफ से किया गया है। ऐसे में आगे सरकार की तरफ से क्या कुछ फैसला लिया जाता है, क्योंकि अगर हम विपक्ष की बात करें तो विपक्ष इस वक्त पूरी तरह से तैयार है सरकार को घेरने के लिए और एनटीपीसी के अभ्यर्थियों के साथ भी उसके सपोर्ट में tejpratap yadav का ये ट्वीट इस वक्त सामने आया है। ऐसे में देखने वाली बात होती है कि आखिर अभ्यर्थियों को लेके सरकार क्या कुछ निर्णय लेती है और रिजल्ट के में जो धांधली की बात कही जा रही है इसको लेकर आगे क्या कुछ कार्रवाई सरकार की तरफ से की जाती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।